Hello everyone, welcome back to my channel. I hope you all are doing well. मैं हूं Pragati. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं एक साड़ी से, नॉर्मल साड़ी से हम लोग dhoti look कैसे क्रिएट करेंगे। इस साड़ी को दो साल पहले मैंने करवा चौथ पे पहना था और इसी साड़ी के साथ आज हम dhoti look क्रिएट करने वाले हैं। तो चलिए आइए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। dhoti saree की ड्रेपिंग करने के लिए सबसे पहले हमें साड़ी को टू पार्ट्स में डिवाइड करना है और जो राइट वाला पार्ट है, जितना कि मैं आपको मेज़र करके बता रही हूँ उतना ही लेना है। राइट वाले पार्ट को हमें थोड़ा छोटा लेना है और लेफ़्ट वाले पार्ट को थोड़ा सा बड़ा लेना है, क्योंकि उसमें से हमें पल्लू भी रेडी करना है बनाकर। उसके बाद साड़ी को हमें बेली बटन के बीचों बीच नॉट बना लेना है और एक टाइट नॉट बनाएंगे क्योंकि इसी के ऊपर पूरी साड़ी टिकी रहने वाली है, इसलिए नॉट को थोड़ा टाइट से बनाएंगे और अपने राइट वाले लेग से हम इस धोती को अंदर से निकालेंगे। अब हम ऊपर के साइड जो हमारा फैब्रिक है उसमें हम छोटी-छोटी प्लीट्स बना के इसे बैक साइड में टक कर लेंगे। इस dhoti saree को मैंने स्वेटर के साथ स्टाइल करके दिखाया है क्योंकि winters में हम अपनी साड़ी को डिफरेंट तरीके से कैसे स्टाइल कर सकते हैं वही मैंने आपको इसमें बताया है। अब हम अपने लेफ़्ट वाले लेग से साड़ी को निकालते हुए पल्लू को रेडी कर लेंगे। एक बार पल्लू का मेज़रमेंट कर लेते हैं कि वो बिल्कुल परफेक्ट है कि नहीं। तो पल्लू की लेंथ बिल्कुल परफेक्ट आ रही है। इसके साथ मैं एक ट्रिक आपके साथ और शेयर करती हूँ। जब भी कभी आप साड़ी पहनते हैं, अगर आपकी हाइट थोड़ी कम है या अगर आप अपनी हाइट को थोड़ा सा बढ़ाकर दिखाना चाहते हैं तो हमेशा पल्लू की हाइट को, पल्लू की जो लेंथ है उसको थोड़ा ज़्यादा रखिएगा। छोटे पल्लू में आपकी हाइट कम लगेगी, जितना लंबा पल्लू आप रखेंगे उतनी हाइट ज़्यादा लगती है। तो हम बचे हुए नीचे के फैब्रिक की प्लीट्स बनाकर आगे राइट साइड में बीचों बीच इसको टक कर लेंगे, जिससे कि हमारा dhoti look रेडी हो जाएगा। और इसको हम सेफ्टी पिन से सिक्योर कर लेंगे। इससे पहले भी मैंने एक वीडियो बनाया है जिसमें मैंने साड़ी से धोती को पहनना बताया है और दो तरीके बताए हैं उसमें मैंने। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो ऊपर आप आई बटन में चेक कर सकते हैं और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं उसका लिंक आपको दे दूंगी और वीडियो के एंड में भी जाके आप dhoti saree वाले वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं। पल्लू को एक साथ अच्छे से गैदर करने के बाद इसे हम शोल्डर पर सेफ्टी पिन से सिक्योर कर लेंगे। उसके बाद हमारी ये साड़ी बिल्कुल रेडी हो जाएगी। इसका जो पल्लू का नीचे वाला पार्ट है वो बिल्कुल इक्वल ना आके थोड़ा सा छोटा बड़ा हो सकता है क्योंकि ये dhoti saree look है। नॉर्मल साड़ी में पल्लू बिल्कुल इक्वल आता है बट इसमें नहीं आएगा। तो अब मैं आपको दिखाती हूँ इस dhoti saree का फाइनल लुक। तो अब मैं आपको बताती हूँ इस साड़ी के लिए किस टाइप का फैब्रिक आपको चूज़ करना चाहिए। ये जो मैंने साड़ी ली है जॉर्जेट फैब्रिक में है, तो कोशिश कीजिएगा इसके लिए आप बिल्कुल प्लेन बॉर्डर वाली साड़ी लें और जो पतले फैब्रिक की साड़ी होती है वही लें, क्योंकि जो धोती की प्लेट्स हैं वो काफ़ी अच्छी आती हैं इसमें और जो आपका बेली बटन के पास है वो काफ़ी बल्कि और हैवी नहीं लगेगी, वो बिल्कुल एकदम फ्लैट आएगी। तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा ये विंटर वाला लुक आपको कैसा लगा है। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अगर आप मेरा वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे मेरे आगे आने वाले जो नए वीडियो के नोटिफिकेशन है आपको सबसे पहले मिल पाएँ।
इसी साड़ी को मैं अभी इसी स्वेटर के साथ आपको दो तरीके से और स्टाइल करके बताऊंगी। आप उस तरीके से भी winters में साड़ी को स्टाइल कर सकते हैं। अगर आपको बहुत ज़्यादा ठंड लगती है तो आप स्वेटर के साथ साड़ी को स्टाइल कर सकते हैं और काफ़ी अच्छा लुक मिल जाएगा आपको साड़ी के साथ। तो चलिए आइए अब चलते हैं लुक नंबर टू की तरफ। जो लुक नंबर टू है इसमें मैंने सिंपल साड़ी से आपको स्वेटर के साथ कैरी करना बताया है। और अगर आपको सिंपल साड़ी बिल्कुल भी पहनने नहीं आती कि इस साड़ी को किस किस तरीके से पहनते हैं तो इसका लिंक ऊपर आई बटन में भी आपको मिल जाएगा और मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूँगी। और वीडियो के एंड में भी जाके आप चेक कर सकते हैं कि सिंपल साड़ी को हम लोग कैसे पहनते हैं। ये ओपन पल्ले की साड़ी है, इसमें मैंने ओपन पल्ले की और जो पल्लू को पिनअप करके दोनों तरीके से आपको बताया है कि सिंपल साड़ी को कैसे पहनते हैं, तो आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। साड़ी के साथ जब भी, भी आप स्वेटर को स्टाइल करते हैं तो उसमें ध्यान रखिएगा कि आपका स्वेटर बिल्कुल फिटेड होना चाहिए। ये मेरा थोड़ा सा लूज स्वेटर है और अगर आपकी प्रिंटेड साड़ी है तो प्लेन स्वेटर लीजिएगा और अगर आपका प्लेन स्वेटर है तो आप प्रिंटेड साड़ी को उससे स्टाइल कर सकते हैं। यहाँ पर मेरे पास अगर ये प्लेन स्वेटर होता है येलो कलर में तो और भी ज़्यादा अच्छा लगता। ऊपर थोड़ा सा इसमें वर्क है, तो अगर मैं चाह रही थी कि प्लेन स्वेटर मिल जाए पर मेरे पास प्लेन स्वेटर नहीं था तो मैंने इसी के साथ आपको स्टाइल करके दिखाया है। वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। आप देखिए साड़ी का last look. Thank you so much for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.